Y F S tech gang को ज्वाइन कीजिए, क्योंकि जो कंटेंट आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेगा वो आपको किसी और चैनल पर देखने को नहीं मिलता है। तो अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्या कर रहे हो यार, सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करो, बेल आइकन को ऑल पर प्रेस करो और welcome to Y F S family. Hello guys, कैसे हो यार आप सब। आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने Xiaomi device Mi A3 के अंदर MIUI 12 EU ROM को जो आप यूज़ कर रहे हैं उसके अंदर आपने इस थीम को कैसे अप्लाई करना है। गाइज ये जो यहाँ पर सैमसंग का वन you I dual 2.0 वाला ये जो थीम है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो बनाया है। आपको अगर ये वाला थीम चाहिए तो आप इसको वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और इस थीम का लिंक आपको देखने को मिल जाएगा इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी। तो गाइज डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको सभी थीम्स का लिंक प्रोवाइड कर दिया है। आपको सबसे पहले यहाँ पर थीम स्टोर में चले जाना है, यहाँ पर आपको चले जाना है। उसके बाद गाइज उसके बाद गाइज आपको थीम्स पर क्लिक करना रहेगा। यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे, इंपोर्ट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, उसके बाद फाइल्स पर क्लिक करना है, आपका फाइल मैनेजर ओपन हो जाएगा। कुछ इस तरह से आप यहाँ से सिलेक्ट करेंगे, आ, किसी भी थीम को आप सिलेक्ट करेंगे, ओके प्रेस कर देंगे। उसके बाद आपका यहाँ पर जो है थीम्स आपको देखने को मिल जाएगी। इस तरह यहाँ पर इंपोर्ट हो जाएंगी सभी थीम्स। तो गाइज सबसे पहले आपको किस थीम को अप्लाई करना है, सबसे पहले आपको अप्लाई करना है जून वाला थीम। इस थीम का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो डाउनलोड कर लीजिएगा गाइज। जैसे ही आप इसको अप्लाई कर देते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर कुछ इस तरह का थीम देखने को मिलेगा, जिसका यहाँ पर सेटिंग जो है कुछ इस तरह का आपको यहाँ पर देखने को मिलता है, जो बहुत ही क्लासी लुक आपके फ़ोन को प्रोवाइड करेगा। तो गाइज़ यहाँ पर मैं आपको एक बार डार्क मोड हटाकर दिखा देता हूँ। कुछ इस तरह का यहाँ पर आपको चाइनीज़ लैंग्वेज देखने को मिलेगा, इसलिए मैं इसका जो है स्टेटस बार यहाँ पर चेंज कर दूंगा। तो गाइज़ यहाँ पर आपने आना है थीम स्टोर के अंदर, वापस से बैक करेंगे और बैक करेंगे। उसके बाद गाइज़ आपको यहाँ पर थीम कंपोनेंट्स में चले जाना है। गाइज़ यहाँ पर आपको स्टेटस बार पर क्लिक करना रहेगा। अगर आप इसी थीम का स्टेटस बार यूज़ करना चाहते हैं, हालांकि उसमें आपको चाइनीज़ लैंग्वेजेस मिलती हैं, तो गाइज़ चाहने को आप उसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आपको इसके अंदर फिंगरप्रिंट एनिमेशन देखने को नहीं मिलेगा। तो उसके लिए अगर आपको फिंगरप्रिंट एनिमेशन यूज़ करना है तो आपको Realme UI या फिर वीवो का जो थीम मैंने आपको पहले प्रोवाइड किए हैं, तो गाइज I section card में आपको एक वीडियो का लिंक मिल जाएगा। वहाँ पर आप अगर फिंगरप्रिंट एनिमेशन आप यूज़ करना चाहते हैं अपने Mi A3 device पर या किसी भी Xiaomi device पर, तो आप यहाँ पर उन थीम्स को डाउनलोड करके सिर्फ उसका स्टेटस बार अप्लाई कर दीजिए। अप्लाई करेंगे, अप्लाई करने के बाद आपको कुछ इस तरह के यहाँ पर फिंगरप्रिंट एनिमेशंस यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, जो बहुत ही डिफरेंट है यार, आपके पुराने थीम्स को यहाँ पर बिल्कुल चेंज कर देगा। उसके बाद गाइस बैक करेंगे और बैक करेंगे।
यहाँ पर आपको ये जो यहाँ पर बैक करने के लिए जो इतना बड़ा यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ये बटन, इसको आपने कैसे चेंज करना है, आपको फेवरेट ट्रे पर आना है और फेवरेट ट्रे पर ये वाला जो थीम आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है फ्यूचर वाला, इस पर आपने यहाँ पर क्लिक करना है, इसको अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप इसको अप्लाई करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पर ब्लू कलर का एक यहाँ पर शेड देखने को मिलेगा, जैसा आपको यहाँ पर देखने में लग रहा होगा। ये बहुत ही औसम लगता है यार देखने में और आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा भी आने वाला है इसको यूज़ करने के बाद। यहाँ पर गाइज लॉक स्क्रीन को आपने चेंज करना होगा। लॉक स्क्रीन को आपने डिफ़ॉल्ट पर सेट कर दीजिए ताकि लॉक स्क्रीन जब भी आप ओपन करें आपको यहाँ पर किसी भी तरह का कोई लैग देखने को ना मिले। आपका जो यहाँ पर रिस्पॉन्स टाइम है वो बहुत ही अच्छा रहेगा। आप डिफ़ॉल्ट ही यहाँ पर रहने दीजिएगा और ये जो क्लॉक है ये डिफ़ॉल्ट पर ही यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं आप। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपको बैक करना रहेगा और बैक करेंगे, आइकन में जाएंगे। आइकन आपको यहाँ पर pixpie dark वाला जो मैंने थीम आपको प्रोवाइड किया है उसके आइकन्स को आपने यहाँ पर अप्लाई कर देना है। जैसे ही आप इसको अप्लाई करेंगे आपके यहाँ पर जो आपको आइकन्स देखने को मिल रहे थे वो सभी के सभी यहाँ से चेंज हो जाएंगे। ये बहुत ही प्यारा लगता है, स्टॉक एंड्रॉयड वाली फील आपको यहाँ पर दे देगा। यहाँ पर आपने टैप करके रखना है, वॉलपेपर्स पर जाना है। आप यहाँ से सिस्टम के जो सुपर वॉलपेपर है उनको भी अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पर ये वाला जो सुपर वॉलपेपर आपको यहाँ पर देखने को मिलता है आप इसको भी यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ कुछ इस तरह से आप यहाँ पर जो आपका सुपर वॉलपेपर है उसको अप्लाई कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर आप सुपर वॉलपेपर से परेशान हो चुके हैं या फिर बोर हो चुके हैं तो आप यहाँ पर वन you आई 2.0 डुअल का भी यहाँ पर लाइव वॉलपेपर इनेबल कर सकते हो गाइज़। तो गाइज़ इस थीम को अप्लाई करने के बाद जो आपको यहाँ पर डायलर देखने को मिलेगा वो आपको कुछ इस तरह का देखने को मिलता है जो आपका यहाँ पर अच्छा लगता है देखने में। लेकिन अगर आपको ये इरिटेट करता है तो आप इसको चेंज कर सकते हैं। आपको थीम्स में जाना है, माई अकाउंट पर जाना है, थीम कंपोनेंट में आपको जाना है, डायलर डायल पैड में आप जाएंगे तो यहाँ पर आप फ्यूचर वाला ये जो आपको थीम देखने को मिलता है आपने इसको अप्लाई कर देना है। उसके बाद जो आपका यहाँ पर डायलर आपको देखने को मिलेगा वो आपका कुछ इस तरह देखने को मिलेगा और यार बहुत ही प्यारा लगता है मेरे को ये रेड कलर के अंदर। उसके बाद गाइज यहाँ पर आपने वापस से रिसेंट ऐप से स्विच कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर जो मैसेजिंग वाला दिखता है इसको भी आप यहाँ पर रेड में कर सकते हैं, बहुत ही औसम लगेगा आपको यहाँ पर देखने में। गाइज बैक करेंगे और बैक करेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर जो सबसे ज़बरदस्त चीज़ मेरे को लगती है बूट एनिमेशन। बूट एनिमेशन में आप जाएंगे, यहाँ पर आप अगर MIUI वाले इस बूट एनिमेशन से बोर हो चुके हैं तो आप यहाँ पर गूगल वाले pixpie dark वाले बूट एनिमेशन को आप यहाँ से अप्लाई कर दीजिए। अभी मैं आपको इसको एक बार रिबूट करके दिखा देता हूँ गाइस।
तो गाइज कुछ इस तरह के एनिमेशंस आपको यहाँ पर देखने में मिलेंगे और बहुत ही ज़्यादा कमाल का यार आपका जो थीम है ये क्रिएट हो जाएगा। यानी कि आपको यहाँ पर चार पांच थीम्स की मदद से आप एक थीम को यहाँ पर क्रिएट करेंगे जो आपको बहुत ही ज़्यादा मस्त वाला यहाँ पर लुक प्रोवाइड कर देगा आपके डिवाइस पर। अगर आप यहाँ पर डार्क मोड इनेबल करते हैं तो गाइज डार्क मोड इनेबल करने के बाद आपका जो यहाँ पर थीम्स है, अब आप यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर आपको जो रेड कलर में देखने को मिल रहा है ये बटन्स बहुत प्यारा लग रहे हैं। यहाँ पर आप सेटिंग में चले जाएंगे तो आपका यहाँ पर पूरा डीप ब्लैक में चेंज हो जाएगा। गाइज यहाँ पर आपको अंदर जितने भी ऑप्शंस देखने को मिलेंगे उनमें आपको ब्लू कलर देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छा लगता है देखने में। तो गाइज ये जो थीम है यार ये पूरे सिस्टम पर इसी तरह अप्लाई हो जाता है। हर जगह आपको iOS जैसा फील आएगा, गूगल जैसा फील आएगा, मतलब मिक्स सा हो गया है। अगर आपको वीडियो पसंद आया गाइज वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो अपने सभी सोशल मीडिया हैंडल्स पर, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप, जहां पर भी आपके अकाउंट्स है यार सभी जगह हमारे इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। तो गाइज मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम। You guys have a great day.